अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to the Stars Academy head office Allama Iqbal Town. Today we are going to discuss our lecture unit number nine and obviously इसका हम लेक्चर नंबर आज वन डिस्कस करेंगे और यूनिट नंबर जो नाइन है वो आपको आइडिया it's a variations and genetics. ठीक है, तो इसमें हम डिस्कस करते हैं कि क्या क्या चीज़ें इसके अंदर हमने डिस्कस करनी है। चलिए सबसे पहले अगर आपसे ये क्वेश्चन किया जाता है इस रेलिवेंट कि tendency of an organism, tendency of an organism to resemble
Stars Academy Iqbal Town providing you the best-selling book series for NMDCAT 2022, which includes the quick notes, generalized tables, and shortcut notes. Along with that, you will be provided 20,000 topic-wise MCQs with practice exercise solution and question bank. So go grab your copy today.
to resemble to its parents, to its, ठीक है जी, पेरेंट्स is called. आपके ख्याल में ये क्या है? Tendency of an organism to resemble to its parents, अपने पेरेंट्स के जैसा नजर आना, दिखाई देना, ये क्या कहलाता है? ठीक है जी, ऑप्शन ए है आपके पास it's called as a genetics, ठीक है, या फिर ऑप्शन बी है आपके पास it's called as a heredity, या फिर ऑप्शन सी है आपके पास it's called as inheritance, या फिर ऑप्शन सी डी है आपके पास, ठीक है, genotype. Ji what should be the right answer? तो यस एग्जैक्टली इसका राइट आंसर जो बनेगा that's known as a heredity. ठीक है, it's called as heredity, यानी हेरिडिटी मींस कि resemblance of offsprings to their parents, अपने पेरेंट्स के जैसा नजर आना उसको कहते हैं हेरिडिटी, राइट। तो अब आपको आइडिया क्या इसमें अगर हम इनहेरिटेंस की बात करते हैं, so what is inheritance? Inheritance तो जाहिर सी बात है इनहेरिटेंस का मतलब है कि पेरेंट्स से उनके ऑफस्प्रिंग्स में, so from parents to their offsprings किस चीज़ का ट्रांसफर करना। ऑब्वियसली जी जो जिस चीज़ का ट्रांसफर होता है वो करेक्टर्स का होता है, राइट। सो करेक्टर्स ट्रांसफर होते हैं यहाँ पर, करेक्टर्स, और ये करेक्टर्स कौन लेकर जा रहा है वाला? ऑब्वियसली जी जीन्स इसको लेकर जा रहे होते हैं, राइट। यानी पेरेंट्स से उनके ऑफस्प्रिंग्स में जो करेक्टर्स ट्रांसफर होते हैं वो ऑब्वियसली कौन लेकर आता है वाला? जीन्स। इसीलिए जो ऑफस्प्रिंग्स होते हैं वो अपने पेरेंट्स के जैसे दिखते हैं, पेरेंट्स के जैसे उनके अंदर करेक्टर्स होते हैं, ठीक है। तो ये ऑब्वियसली जीन्स ये इसको कंट्रोल कर रहा होता है, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन किया जाता है कि यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस क्या है? यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस तो ऑब्वियसली ये जीन है, और इसमें अगर आप देखें स्टडी ऑफ जीन्स, ठीक है, स्टडी ऑफ जीन्स ये क्या चीज़ है वाला? तो ऑब्वियसली आपको आइडिया कि ये जो है this is called as genetics, और जीन्स की study this is called as unit of inheritance is a gene, और जीन की स्टडी जेनेटिक्स कहलाएगा। समझ आगे बात कीजिए। तो आप देख रहे हैं इस तरह ये इनहेरिटेंस की सेंस में हम वर्ड यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब आपको पता है कि जो, अ, जीन होता है, gene that is present on a particular chromosome. Suppose हमारे पास ये क्रोमोसोम है, this is a chromosome, and suppose हमारे पास ये एक सेकंड क्रोमोसोम है, this one, ये है जी। और ये दोनों जो उनसे हैं ये क्या बोला, obviously these are homologous chromosomes, right. ये हमारे पास क्या आ रहे हैं, what is that, these are known as, ठीक है जी, होमोलोगस, ठीक है जी, इसको हम कहते हैं होमोलोगस क्रोमोसोम्स, होमोलोगस क्रोमोसोम्स का नाम दिया जाता है। और होमोलोगस क्रोमोसोम्स के ऊपर अगर हम देखें, सपोज करें यहाँ पर एक जीन ए है, ठीक है जी, और सपोज इधर भी जीन ए हो सकता है, राइट, इन दिस कॉम्बिनेशंस। तो आप देखिए इसमें से हम एक को नाम क्या देंगे बोला, सपोज इस एक को हम नाम देते हैं this single one, this is called as a gene, और इस एक को आप नाम दे दें क्या वाला, this is called as a allele, ठीक है, एक को अलील कह लें और एक को हम कह सकते हैं gene. So what is an allele? Allele आपको idea, it's called as a partner of a gene pair, right, it's called as, ठीक है जी, पार्टनर ऑफ अ, ठीक है जी, जीन पेयर, ठीक है जी, partner of a gene pair है, यानी इन जीन पेयर में से ये दोनों जीन का एक्चुअल में पेयर है। अब इस जीन के पेयर में से आप एक को जीन कह लें, एक को अलील कह लें, यूं समझिए जैसे दो भाई हों, ठीक है, आप भाइयों के नाम तो ऑब्वियसली डिफरेंट हो गए ना भाई, तो यूँ समझिए ये भी ऐसे हैं जैसे दो भाई हों, एक का नाम जीन है और एक का नाम अलील आ जाता है। आप इसको जीन कह लें, इसको अलील कह लें, इट्स अप टू यू, ठीक है, दोनों ही इस तरह वर्किंग कर रहे होते हैं। अच्छा, सपोज करें ये इस तरह भी कॉम्बिनेशन हो सकता है, सपोज कैपिटल बी है और इधर स्मॉल बी हो जाए, ठीक है। अगर आपके पास पहले वाला कॉम्बिनेशन था दैट इज कैपिटल ए और कैपिटल ए, ये आपके पास क्या है, इट्स कॉल्ड एज होमोजाइगस, ठीक है जी, होमोजाइगस इसको हम नाम दे देंगे डोमिनेंट का, क्योंकि दोनों जीन्स आपने देखा डोमिनेंट है, सही है। और जिस इंडिविजुअल में होते हैं आपने पढ़ा उस इंडिविजुअल को हम नाम क्या देंगे बोला, इंडिविजुअल, ठीक है, जिस इंडिविजुअल में है ऑब्वियसली उसको हम कहेंगे homozygote, that is called as homo, ठीक है जी, जाइगोट का नाम देंगे। सपोज करें अगर यही jeans capital A capital A ये मेरे अंदर है तो मैं क्या कहलाऊंगा बोला, होमोजाइगोट, सही है। और इस कॉम्बिनेशन को क्या कहेंगे बोला, होमोजाइगस डोमिनेंट का नाम देंगे, क्लियर। और अगर ये भी इस तरह का कॉम्बिनेशन है, suppose capital B small B, तो ऑब्वियसली दिस इज हेट्रोजाइगस, ठीक है जी, हेट्रोजाइगस है। और इसको हम नाम क्या देंगे इंडिविजुअल को बोला, obviously it's called as heterozygote का नाम देंगे। पॉइंट क्लियर। उसी तरह ये ऐसा भी कॉम्बिनेशन हो सकता है, सपोज ये स्मॉल सी हो, ये स्मॉल सी हो, इन दिस वे भी हो सकता है, यानी small C small C, so this is called as what, इसको हम कहते हैं जी होमोजाइगस। और अगेन इसको क्या कहेंगे भला, अगेन इट्स अ होमोजाइगोट, ठीक है। और याद रखिए होमोजाइगस क्या होगा भला, obviously this will be homozygous recessive, this will be homozygous what, recessive का नाम देंगे इसको, right. This is called as homozygous recessive. Point clear हो गया जी। सो ये होमोजाइगस हमारे पास रिसेसिव आए थे। याद रखिएगा इसमें से हर ऑब्वियसली जो क्रोमोसोम है, एक जो है वो फ्रेटर्नल साइड से आएगा और एक मैटरनल साइड से आएगा, right. This is from the maternal side suppose and this is from, ठीक है जी, फ्रेटर्नल साइड। आपको आइडिया है कि हमारे अंदर 23 क्रोमोसोम जो है वो ऑब्वियसली मदर साइड से आते हैं और 23 फ्रॉम फादर साइड से आते हैं। तो इस तरह आपस में क्या करते हैं, जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स होते हैं they will pair up with each other, यानी पहला पहले के साथ पेयर हो जाएगा, ठीक है जी, इस तरह फिर दूसरा दूसरे के साथ पेयर हो जाएगा, तीसरा तीसरे के साथ पेयर हो जाएगा, इस तरह पेयरिंग होती रहेगी होती रहेगी, यानी 23 जो है वो इस तरह पेयरिंग बना लेते हैं, वन वन के साथ, टू टू के साथ, थ्री थ्री के साथ, फोर फोर के साथ, इस तरह कंटिन्यूटी चलते रहते हैं अनलेस अनटिल ट्वेंटी थर्ड हो जाएगा, राइट। तो ये जो चीज़ बनी है इसको हम नाम देते हैं होमोलोगस क्रोमोसोम्स, ओके। अब आपने देखा कि हमारे पास जीन्स और अलील्स की फॉर्म अंदर इसके आ रही है। अच्छा, ये जो पेयर कंट्रोल करते हैं अपीयरेंस, उसको हम कहते हैं जी phenotype. So what is a phenotype? You know that phenotype means form of physical appearance का नाम देते हैं। सो दिस इज, ठीक है जी, फॉर्म ऑफ, ठीक है जी, physical appearance. It's a form of physical appearance, यानी फिजिकली कोई आपको चीज कैसी नजर आती है, ठीक है, फिजिकली कोई चीज आपको कैसी नजर आती है उसको हम क्या कहते हैं वाला, दिस इज कॉल्ड एज, इसको कॉल्ड एज फिनोटाइप, ठीक है जी, बात फिनोटाइप है। यानी सपोज करें हमारी हाइट है, अब आपको हाइट जो नजर आ रही है ये क्या चीज है भला, definitely it's called as a phenotype. हमारी आईज का कलर है, आपको आंखें कैसी नजर आ रही हैं, ये क्या है, फिजिकल अपीयरेंस है। हमारी स्किन का कलर क्या है, कैसा नजर आ रहा है, ये फिजिकल अपीयरेंस है। हर एक ट्रेट जो है वो ऑब्वियसली उसका अपीयरेंस जो है वो क्या कहलाएगा भला, फिनोटाइप। जैसे अभी आपने पढ़ा, अब सीड शेप है, फॉर एग्जांपल सीड की शेप, अब इसकी फिनोटाइप क्या हो सकती है भला, दिस कैन बी राउंड और this can be wrinkled, right, this can be round और दिस कैन बी, ठीक है, रिंकल्ड। या तो इस तरह आप देखिएगा ये राउंड हो सकते हैं या ये क्या हो सकता है बोला, ऑब्वियसली ये रिंकल्ड हो सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या है भला, ये इनकी फिजिकल अपीयरेंस है। अगर मैं ये देखना चाहूं कि यार इसको कौन से जीन कंट्रोल कर रहे हैं और इसको कौन से जीन्स कंट्रोल कर रहे हैं, तो उसको हम कहेंगे genetic complement, that is genotype, ठीक है जी, दिस इज कॉल्ड एज, ठीक है, genotype. So what is a genotype? It's called as genetic complement. Genetic complement का नाम देंगे, जेनेटिक कंप्लीमेंट। ये क्या है वाला, इट मींस के genes for a particular trait, ठीक है, जीन, ठीक है जी, फॉर अ, ठीक है जी, पर्टिकुलर ट्रेट का नाम देंगे, genes for a particular trait.
किसी भी एक पर्टिकुलर ट्रेट के लिए, ट्रेट ऑब्वियसली जैसे मैंने आपसे बात की, ये क्या है, ये एक ट्रेट है, ठीक है, this is what seed shape क्या है, एक ट्रेट है, this is a trait. Trait का मतलब है मतलब प्रॉपर्टीज कह ले, ठीक है, कोई खसूसियत, सही है। जैसे हमारी आंखों का कलर है, ये एक खसूसियत है कि ये मतलब ब्लैक कलर की भी हो सकती है और, अ, ब्लू कलर की भी हो सकती है, राइट। स्किन का कलर है, ये वाइट कलर का भी हो सकता है और, अ, मतलब डार्क कलर का भी हो सकता है। तो इस तरह करके याद रखिए ये ट्रेट्स कहलाते हैं। सो जेनेटिक कॉम्प्लीमेंट्स मीन, अगर मैं आपसे ये क्वेश्चन करूं कि सीड शेप को कौन कंट्रोल कर रहा है, कौन से जीन, तो आपको पता है सीड की जो शेप है, ठीक है, सीड की शेप यू नो दैट इसको कौन कंट्रोल कर रहा है, एग्जैक्टली कैपिटल आर, आपने पढ़ा कैपिटल आर है, सही है, तो कैपिटल आर कैपिटल आर इसको कंट्रोल कर रहा होता है। So this is what we are saying, ये है जीनोटाइप, सही है। तो अब जीन्स बेसिकली है, और जीन्स है किसके ऊपर, अभी आप बात कर रहे थे क्रोमोसोम्स के ऊपर है, ठीक है। तो अगर आपसे क्वेश्चन किया था कि ईच जीन, ईच क्रोमोसोम, ईच, ठीक है जी, क्रोमोसोम, ठीक है जी, कैरीज, ठीक है, डैश जीन्स, कितने जीन्स को ये कैरी करता है। ऑप्शन ए जी आपके पास हंड्रेड्स ऑफ जीन्स, ठीक है जी, hundreds of genes. Option B है आपके पास hundred and thousands of genes, ठीक है जी, हंड्रेड्स एंड, ठीक है, थाउजेंड्स ऑफ जीन्स। या फिर सी है आपके पास द मिलियंस ऑफ जीन्स, या फिर डी है आपके पास there are billions of genes. Ji what should be the, एक क्रोमोसोम के ऊपर आपके ख्याल में कितने जीन्स हो सकते हैं? तो यस एग्जैक्टली इसका राइट आंसर है there are hundred and thousands of the genes are there, ठीक है, hundreds and thousands of the genes are there जो कि एक क्रोमोसोम के ऊपर होते हैं, सही है। फिर इसके बाद एक टर्म है उसको हम कहते हैं जी जीन पूल। और जीन पूल को हम क्या कहते हैं? मतलब obviously gene pool is total genes, total number of genes, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ, ठीक है, जीन्स इन आ पॉपुलेशन, ठीक है। तो ये भी इटसेल्फ एक एमसीक्यूज ही है कि total number of genes in a population is called as what. तो ऑब्वियसली इसको नाम देंगे जीन पूल का, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर हम हमारी सपोज करें क्लास हो रही होती तो क्लास में जितने भी स्टूडेंट बैठे होते वो सारे मिलकर क्या बना रहे थे भला, ऑब्वियसली वो मिलकर बनाते पॉपुलेशन, सही है। एक क्लास में जितने भी स्टूडेंट बैठे होते वो सारे मिलकर ए, एक, एक पॉपुलेशन बना रहे होते, बिकॉज पॉपुलेशन क्या है, a group of the same species at the same time at the same place, ठीक है। तो हम सारे मिलकर क्या बना रहे होते वाला पॉपुलेशन, और हम सब के अंदर जो टोटल जीन्स हैं, याद रखिए एक इंडिविजुअल के अंदर तकरीबन, यानी एक इंसान की हम बात करते हैं, उसमें फोर्टी थाउजेंड जीन्स होते हैं। तो सपोज अगर क्लास में सिक्सटी स्टूडेंट बैठे हुए हैं और हर स्टूडेंट के अंदर फोर्टी फोर्टी थाउजेंड जीन्स हैं, तो आप सिक्सटी को मल्टीप्लाई कर दें फोर्टी के साथ, फोर्टी थाउजेंड, तो वो जो जीन्स निकलेंगे that will be what, total number of genes in a population. और इसका नाम क्या देंगे वाला, obviously this is called as a gene pool, ठीक है। आप कोई भी एग्जांपल ले सकते हैं, फॉर एग्जांपल आप ले लीजिए population of a gene bag, आप ले लीजिए, अ, बीन बैग, ठीक है जी, बीन बैग की एग्जांपल ले लें, मटर का एक दाना ले लें, मटर का एक मटर जो होता है ना, मटर पॉड, उसमें जितने से, अ, क्या नाम है आपको बीन्स नज़र आएंगे, दाने उसके। सपोज एक मटर का बीन बैग लिया आपने, उसमें आपको पांच मटर के दाने निकले, ठीक है। तो उसमें आपको देखिए टोटल नंबर ऑफ जीन्स कितने हैं, तो आपको पता है कि टोटल जो जीन्स कैलकुलेट किया जा सकता है, ठीक है, उसका नाम क्या दिया जा रहा है, बोला जीन का पूल का नाम देते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं जी मेंडल्स के बारे में। सो what is Mendel और इसने क्या काम किया और इसने कौन कौन से लॉज प्रेजेंट किए, ठीक है। Mendel, you know that Mendel he was a priest, ठीक है जी, ही वाज अ प्रीस्ट, ये एक पादरी था। और obviously he worked on what, इसकी जो वर्किंग थी आपने देखा, he was done on a sweet pea, ठीक है, sweet pea that is Pisum sativum, ठीक है जी, पीजम सैटिवम इसको नाम देते हैं, राइट, पीजम सैटिवम। अब इसने क्यों इसको सिलेक्ट किया वाला आपने देखा, इसकी कुछ रीजंस थी। सो what are the, ठीक है जी, रीजंस, रीजंस क्या है? तो रीजंस के अकॉर्डिंगली जब हम देखें तो आपको पता है कि they easy to cultivate, easy to cultivate है, ठीक है जी, हम इसको आसानी से ग्रो कर सकते हैं। लेस जनरेशन टाइम है, लेस जनरेशन टाइम यानी इसको बड़े कम वक्त में हम इसको ग्रो करवा सकते हैं, ठीक है। अगर आपसे ये क्वेश्चन किया जाता है कि जनरेशन टाइम, ठीक है जी, जनरेशन, ठीक है, time for generation time for what, obviously for pea plant is, for pea plant, ठीक है, is dash. आप ख्याल में ये क्या है जी, ठीक है, वन मंथ है, ऑप्शन बी है आपके पास है जी टू मंथ्स अप्रोक्सीमेटली, और you can see सी जो है that is three months, या फिर डी है आपके पास ये एक ईयर, वन ईयर जी। क्या should be right answer आना चाहिए वाला, what should be the right answer exactly? याद देखिए इसका राइट आंसर है जी आपके पास टू मंथ्स, अप्रोक्सीमेटली टू मंथ्स, या इसको हम कहते हैं that is approximately sixty to seventy days. तो आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट टू मंथ्स ही बनते हैं, राइट। तो याद रखिए कि दो माह में आपको फसल तैयार होकर मिल जाती है, तो is less generation time आता है इसके अंदर, ठीक है। अच्छा, फिर अगर आप देखिए तो आपको आइडिया है कि इसके अंदर कंट्रास्टिंग पेयर ऑफ ट्रेट्स है, कंट्रास्टिंग, ठीक है जी, पेयर ऑफ ट्रेट्स होते हैं इसके अंदर, कंट्रास्ट किया जा रहा है, कंट्रास्ट, और ये पेयर के फॉर्म में क्या वाला ट्रेट्स आते हैं, ठीक है। कंट्रास्टिंग यानी जिसमें आप फर्क कर सके, जैसे सपोज कीजिएगा ये दो है, ये कंट्रास्ट में है, इसको आप देख के बता सकते हैं कि ये ब्लैक है और ये रेड है, कंट्रास्ट है। बात समझ आ रही है? इस तरह सपोज करेगा मेरे पास इस तरह दो चीज़ होती, ये दो सपोज ये रेड मार्कर है, तो इसमें तो आप कंट्रास्ट ही ना कर सकते, फर्क नहीं कर सकते क्योंकि दोनों ही रेड है। सिमिलरली याद रखिए कंट्रास्टिंग पेयर ऑफ ट्रेट्स का मतलब है जिसमें आप क्लियरली तौर पे डिफ्रेंशिएट कर सकें, यानी देख के आप बता सके अच्छा ये है, ये ये, ठीक है। जैसे जितने भी आपको पता है, अब अगर आपसे यहाँ पे ये क्वेश्चन किया जाता है अच्छा जी, मेंडल स्टडी, ठीक है जी, मेंडल, ठीक है जी, स्टडी डैश डैश करेक्टर्स, ठीक है, डैश करेक्टर्स, ठीक है जी, of pea plant, dash characters of pea plant, pea plant के कितने करेक्टर्स को स्टडी किया था? तो ऑप्शन ए जी आपके पास, ठीक है जी, सेवन, ऑप्शन बी आपके पास है जी फोर्टीन, सी आपके पास है जी ट्वेंटी वन, या फिर डी आपके पास है जी टेन। जी what should be the right answer? Yes exactly इसका राइट आंसर आपके पास है जी फोर्टीन। देखिए यहाँ पे वर्ड क्या पूछा जा रहा है, इसने पूछा है करेक्टर, ठीक है। याद रखिए सेवन ट्रेट्स हैं, ठीक है, सेवन क्या चीजें वाला, सेवन जो है they are contrasting traits, they are, ठीक है जी, contrasting, they are contrasting traits हैं, सात ट्रेट्स होते हैं। और फोर्टीन क्या है हमारा, याद रखिए जो फोर्टीन है ये करेक्टर्स आते हैं, राइट, दीज आर करेक्टर। जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल दी थी, देखिएगा सीड की शेप क्या है, सीड की शेप एक ट्रेट है, सीड की शेप क्या वाला एक ट्रेट है। और ये जो दोनों हैं राउंड और रिंकल्ड, ये इसके क्या वाला, दीज आर करेक्टर्स, ठीक है जी, दीज आर करेक्टर्स है। पॉइंट समझ आया? इस तरह जितने भी सेवन ट्रेट्स थे हर एक के उस तरह दो दो करेक्टर्स होते हैं। इस तरह टोटल सेवन, एट, फोर्टीन करेक्टर्स हो गए और सेवन कंट्रास्टिंग ट्रेट्स हो जाते हैं। पॉइंट क्लियर हो गया?
To get 25,000 plus MCQs practice tests for FSc and MDCAT preparation, download Stars Academy e-learning app. Link is given in the description below and start your excellent preparation today.